Manisha Academy channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज कुछ current affairs के क्वेश्चन के साथ हम फिर उपस्थित हुए हैं। देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक दोनों में शामिल होने वाला नवीनतम देश कौन सा है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय जो मुद्रा कोष है और विश्व बैंक दोनों में जो शामिल हुआ है अभी हाल ही में जो देश शामिल हुआ है वो कौन सा है? तो ऑप्शन है ना नाउरू, बी ऑप्शन है दक्षिण सूडान और सी ऑप्शन है तुवालू या डी ऑप्शन है लाइबेरी लाइबेरिया, सी ऑप्शन है लाइबेरिया। तो इसमें जो सही है ऑप्शन नंबर ए सही है। नाउरू जो है इसमें इन दोनों देशों में नवीनतम ये दोनों जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है और विश्व बैंक में ये नाउरू शामिल हुआ है अभी हाल ही में। इसके बारे में संक्षेप में देख लेते हैं कि प्रशांत महासागर में एक छोटा सा दक्षिणी प्रशांत द्वीपीय राष्ट्र नाउरू गणराज्य अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक यानी ब्रेटन वुड्स संस्थान का एक सौ नवासीवां सदस्य बन गया है। तो ये जो है अभी हाल ही में शामिल हुआ है। और इसके आगे देखते हैं, तुवालू के बाद नाउरू आईएमएफ या अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का दूसरा सबसे छोटा सदस्य होगा। यह चौदह चौदहवीं सामान्य समीक्षा के तहत अपने कोटा में वृद्धि का भुगतान करने के बाद सदस्य होगा। जून 2015 में बेंडिगो बैंक एजेंसी खोलने तक पिछले एक दशक के दौरान देश में लगभग कोई बैंक नहीं था। नाउरू की अर्थव्यवस्था फॉस्फेट खनन और मछली पकड़ने के लाइसेंस शुल्क से राजस्व पर निर्भर करती है। हाल के वर्षों में विकास मजबूत रहा है। यहाँ का मुख्य रूप से फास्फेट निर्यात द्वारा संचालित है। हालांकि 2015 में मध्यम स्तर पर फास्फेट निर्यात को कम करने वाली समस्याओं के कारण इसमें कमी आई है। तो इससे संबंधित सिंपल बात थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पे जो सदस्य शामिल है इसे याद रखना है कि नाउ नाउरू है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टू, यह है कौन वैश्विक दासता कौन वैश्विक दासता सूचकांक रिपोर्ट में रिपोर्ट प्रकाशित करता है? तो इसमें बत, बताना है कि कौन है जो जो है दासता सूचकांक रिपोर्ट प्रकाशित करता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय श्रम ब्यूरो, वाक फ्री फाउंडेशन या जर्मन वॉच या अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन। तो यहाँ पे जो सही हमारा है वो ऑप्शन नंबर बी होगा, वाक फ्री फाउंडेशन। वैश्विक दासता सूचकांक 2018 ने अपनी नवीनतम रिपोर्ट में अनुमान लगाया है कि 2016 में किसी भी दिन भारत में आधुनिक दासता में लगभग 8 मिलियन लोग रहते हैं। वॉक फ्री फाउंडेशन द्वारा निर्गत रिपोर्ट में कहा गया है कि प्रचलन के संदर्भ में हर हजार लोगों पर एक दशमलव एक पीड़ित थे। एक सौ सड़सठ देशों में भारत सूची सूची में सबसे ऊपर उत्तर कोरिया के साथ तिरपन तिरपनवें स्थान पर है स्थान पर है। जापान सबसे कम प्रसार दर ज़ीरो थ्री प्रति हजार दर्ज किया गया है। तो इससे संबंधित कुछ बिंदु था, आपको याद रखना है कि वैश्विक दासता सूचकांक रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो वॉक फ्री फाउंडेशन द्वारा जारी किया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, ब्रिक्स कृषि अनुसंधान मंच की घोषणा, ब्रिक्स कृषि अनुसंधान मंच की घोषणा निम्नलिखित में से किस शिखर सम्मेलन के दौरान की गई थी? तो हमको बताना है, ऑप्शन एक है रूस के ऊफा में, रूस के ऊफा में ये सत, सातवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2015 था, या चीन के सिया सियामेन में नौवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन था 2017 का, या दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में दसवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन था 2018 का, या डी ऑप्शन है कि ब्राजील के ब्रासिलिया में ग्यारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2019 का था। तो यहाँ पे जो सही है ऑप्शन हमारा बी सही था, बी सही है, चीन के सियामेन में नौवां जो है ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2017 था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर, किस परिस्थिति में सरकार सुरक्षा शुल्क लगाती है? किस परिस्थिति में सरकार सुरक्षा शुल्क लगाती है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन ए है, जब एक निर्यात निर्यातक देश की सरकार अपने व्यापा, व्यापारी के उत्पादों को निर्यात सब्सिडी देती है, या ऑप्शन नंबर बी है, जब किसी विशेष निर्यातक देश पर आधारित न होकर किसी विशेष उत्पाद के आयात में वृद्धि होती है, या जब सामान एक देश द्वारा दूसरे देश को उसके सामान्य मूल्य से कम कीमत पर निर्यात किया जाता है, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो जो हमारा इसमें सही ऑप्शन होगा, इसमें भी ऑप्शन नंबर बी सही होगा कि जो सुरक्षा शुल्क लगाया जाता है तब लगाया जाता है जब किसी विशेष निर्यातक देश पर आधारित न होकर किसी विशेष उत्पाद के आयात में वृद्धि होती है, तब जो है सुरक्षा शुल्क जो है लगाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे हमारा बी सही होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, वन स्टॉप सेंटर्स शब्द को, वन स्टॉप सेंटर्स शब्द को कभी-कभी किसके संदर्भ में समाचारों में देखा जाता है या ये शब्द किस संदर्भ में समाचारों में अक्सर देखने को मिलता है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है, ए यह एक आनुवंशिक जानकारी और जीन संशोधन का एक डेटाबेस बनाने के लिए एक केंद्र है, या बी है, यह निजी और सार्वजनिक स्थानों पर हिंस, हिंसा से प्रभावित महिलाओं का समर्थन करने के लिए एक केंद्र है, या ऑप्शन नंबर सी है, यह जो है यह कॉन्वेलसेंट प्लाज्मा थेरेपी का उपयोग करते हुए कोविड नाइन्टीन रोगियों के इलाज के लिए एक केंद्र है, या डी ऑप्शन है, यह शुद्ध देसी गायों की विशिष्टता की व्यवस्थित वैज्ञानिक जांच का केंद्र है। तो यहाँ पे जो हमारा सही होगा, यहाँ भी हमारा बी ऑप्शन सही होगा कि ये जो है, जो ये शब्द है वन स्टॉप सेंटर्स, तो ये है, यह निजी एक निज, यह निजी और सार्वजनिक स्थानों पर हिंस, हिंसा से प्रभावित महिलाओं का समर्थन करने के लिए एक केंद्र है। तो ये सही है। यहाँ पे इससे संबंधित कुछ बिंदु देख लेते हैं। वन स्टॉप वन स्टॉप सेंटर का उद्देश्य उद्देश्य हिंसा से प्रभावित महिलाओं को निजी निजी और सार्वजनिक स्थानों पर परिवार, समुदाय के भीतर और कार्यस्थल पर सहायता कर, करना है। शारीरिक, ये सहायता किन किन क्षेत्रों में करता है? तो शारीरिक, यौन, भावनात्मक, मनोवैज्ञानिक और आर्थिक दुर्व्यवहार का सामना करने वाली महिलाओं के लिए बिना किसी उम्र, वर्ग, जाति, शैक्षिक स्थिति, वैवाहिक स्थिति, नस्ल और संस्कृति के विभेद के समर्थन और निवारण की सुविधा होगी। यौन उत्पीड़न, घरेलू हिंसा, तस्करी, समान सम्मान संबंधी अपराधों, एसिड हमलों या डायन शिकार के प्रयास के कारण किसी भी तरह की हिंसा का सामना करने वाली पीड़ित महिलाओं को विशेष सेवाओं के लिए यह जो है भेजा गया है या संदर्भित किया गया है, ये बनाया गया है। तो ये रहे हमारे कुछ ये पांच करंट अफेयर्स के क्वेश्चन। हमें उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।